नमस्कार आज मैं आपको हरी चटनी किस तरह से बनाना है वह बताऊंगे जैसे धनिया और मिक्स है यह सब धनिया और नारियल की तो देखिए अब पहले सब जितना भी में मसाला ली हो ना उस सब को भून लेंगे तो एक चमच मैंने पैन में गरम हो गया था एक चमच मैंने ले लिया अब उसमें डाल दी हो उसमें दो चार जो मिर्च काटकर रखी थी यह भी डाली फिर आठ आप जितना लसन चाहिए तो डाल सकते हो बरना नहीं भी आठ लसन भी डाल दी हो अध्रक भी डाली हो एक इंच का ठीक है इस सब को भून लेंगे अच्छे से थोड़ा स दीमी आच में ज्यादा तेज आच नहीं करना है और चना दाल एक चमच में डाल दी हो आप भी आगर चाहिए तो डाल सकते हो वरना नहीं इसका टेस्ट बहुत अच्छा था जिस तरह में क्यों आप इसी तरह से करके बनाईए इस सब को थोड़ा हल्की दीमी आच में बू सलोंगि गरम कर दूंगे सब को आलाट पालट दूंगी अच्छे से बस तोड़ा साइग गरम हो जाएगा अपना तो फिर बिशने के लिए रेडि यह थोड़ा नरम हो जाएगा चार तरब से मिक्स हो जाएगा धनियात पत्ता बिर पर जो आधा नारियल क्रस करके रखी द है अम वाती जैसा चोटी वाती में उतना नाःव抵 लीठे तह उतह नारीले कर डाल देनी गा तो आप एसे एक इतने 10 जन आराम से खा सकते हो इतने चातनी में यह हो गया आपका मिक्ट चटनी धनिया मिर्च और नारियल प्रेप्र नारियल के चतनी ुतनी मजेदार लगती ह आप चाटते रहोंगे उंगली चाटते रहोंगे गभड के साथ इडली साथ बढ़े के साथ कषा सकते हुग अब इसको भी में Meg su quan Magic tulसी Kal知道 इंद कर लेनीका मिकसी में पहले सेसको इससे बेट करने की जरूत निकिए धंडा तभी हम घ्र 사ल कि और करेंगे कि इसमें पाण डाल ना पड़ेगा हम तो वे मिकसी में पानी डाल के अटार में ठंडा स्जार를 ॥ करने में सब पूरा घर sao और कोำद तब है तब बंद कर देने का मिक्स हो जाएगा तो मतला आप समझों के सब सिकूड जाएगा यह जैसे दनिया पता सिकूड गया यह नारियल भी पार इदर उदर करके गरम उसको भी मतला ओ भी थोड़ा सिख गया है तो समझ लेने का भी बंद करना है अब यह सब में पिस दूंगे अब तड़का लगाऊंगे क्यूंकि पिस कर तो मेरा हो क्या पिस दियों अब आपको बताऊंगी आप देखे पैन बैठा दियों तड़के के लिए जो पूरा नारियल का धनिया का पेस्ट बना कर रखी हो ना उस अब तड़का फिर अब राई नहीं डालने का पूरा एकदम यह गरम होना चाहिए दिल तब यह इसमें हम अभी राई डालेंगे गहिंगे कि देखे हैं आप गरम हो रहा है ना दिख रहा है है इस अब आक चमाच थोड़ा पाव जमाच आपके स्पून में पाव जमाच एक यह राई डाल दे निका स्टिल की चमाच में तो ओड़ा सा और इक बारेकबाला विआता है वो भी डालेंगे तो भी चलेग की तबी हो चाट पाष आपके पास करी पता वह धूर देनी का पाश कर देन का फिर फ कैण से, बेचте अब मुंझे नहीं मिला बाद में तड़के इडाल दोंगे देखेखें सब में रह गा अब मैं सब TH certified पीसी थी ग्राइंट की थी वह सब सारी चटनी इसमें डाल दोंगे देख रहे हैं और भी इस्टा पानी देंगे इसमें क्योंकि एक दम जाडा है आपको जाडा चाहिए तो भी ले सकते हो और डार करना चाहो तो और भी कर सकते हो पानी डालने के जरूद नहीं हो अगर पान में डाल दोंगे। एकज नमक डाली अहारजच्य च्प के दोंगेती हो एकज़ी रशेख रहां तक मैं तका गरम करते रहूंगे और उसमें अभी उडद था का तड़का लगा दी भूल गी थी बीच में आपको बताए ना अब उडद का तड़का लगा कर उसमीं डाल दो आप भी भूलना नहीं यह बेस्ट है मतला इस चटनी में इम्पोर्टेंट है इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट उड़त जाल फिर मैंने नमक देखिये स्वादानों सारे डाल दियों सबको मिला दूंगे अब मेरा रेडी आप इस तरह बना के खाईए और फिर बताईए कैसे लगा आपको इस तरह से आप मेंदुड़ा के साथ इडली के साथ कोई भी बड़े के साथ खा सकते हों ठीक है चले लाइक एंड सब्सक्राइब पसंद आए तो इस तरह दिखिए उबालाने तक एसे तिन चार उबालाने तक फिर आप थोड़ा गाढ़ा लगया तो बंद कर देनीगा हो गया ऐसे फिलाल हो गया मैं आपको फिर भी बता रही हूं कि दिखिए ऐसे उबालाएगा तो ही क्योंकि कच्चा पानी था ना इसलिए अपना हो के है कंपलीट